बहुत बड़ा द्वार है और बहुत मजबूत द्वार है यानि कि आप मान सकते हो कि यह जो द्वार है यह कितनी मजबूते सा बनाया गया होगा यानि कि यह पंच महल है आप देख सकते हो पंच महल में क्या है खास यह कुछ बने हुए हैं गुफाएं जैसे कुछ कमरे बने वह पुर्य भारत में वह आपको मैं दिखा देता हूं कितनी मोटी दिवार है आखिर का दूस्तो नई विलोग में आप सभी का स्वागत है एक्चुली हम मुरेना से निकले थे भिंड के लिए लेकिन जब हम रास्ते में आ रहे थे तो सोचा क्यों ना यार हम भिंड जाएं उससे अच्छा है कि कुछ दूरी पर जहांसी है तो हम जहांसी निकल ले जहांसी की राणी जिसे कले नी चेया से कहते हैं एक यहांसी के राणी पर आई उने के की अग में कब्वामसर ब्लग कॉ, यह तो इस्टेंट करें अग्चुली आप उसमें विल लोग बैख जमा करने के लिए आपका यहां लगा क्यों बैख जमा करते हो कितना रुपे लेते हो पैसे को तकत नहीं है जो चार्ज लेता है फीली होते हैं कि लोग रूंप बंगना है अदिश्चा होता है इसका आपने ठेका ले जमा करने का अच्छा मोटर साइकल का और बेग का लग है अगर आप भी ले लेकर नहीं जा पाओ अच्छा बारी बेग है तो वह कहां तक ढोता रहेगा तो यह बैग इस्टोर है यह आपर वैसे और मैं भी रखने वाला हूं कि मेरे पास तो अल्रेडी बहुत बड़ा बेग आप वैसे में कहां लेकर जाओंगो इसको बैक क्योंकि वेट भी है उसमें और इतना भूहना पोसिबल ने लिए होगा कितना चार्ज करोगे कितना चार्ज करोगे बड़ा बैग है यह वे पीछे का बस दस रुपर चार्ज होगा और यह हेलमेट हैलमेट आप लेजा सकते यह भी रख लो ना लो करना दो लो कर दीजिए बैक के अंदर या यहीं रख दू तो उस पर नमबर डलेगा फिर उसका 10 रुपे चार्ज है अरे दोनों का 10 रुपे नहीं हो अलग अलग होगा अलग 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 नमबर ड़ता है तो तो बैं आमने बाइक का भी तो दी यहां बाइक का दिया है आपका हैलमेट का लॉक आता है मार्केट से खरीद के आप लॉक कर सकते हैं यूपी देख रहे हो आप मैं तक्रिबन जितने भी टूर पर गया हूं यूपी एक पहला इस्टेट है जहां पर हर चीज की चार्जर सलग लग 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 कील-ज्य मुहां बहुत आपके दिख आएक है अब iki जो है बिंड मुरेना और अपका अपकर आया हूं उहां पर जो कीले हैं वहां कोई पार्किंग की व्यस्ता तो नहीं है गारीं आप भाहर कर सकते हो यहां पार्किंग के व्यस्ता यहां पर चार्ज जैसे तो 20 रुपे लोगे आप मतलम इससे कम नी होगे आप जुम्मेदारी मुझे देऊगे तो कोई जुम्मेदारी का तप्पर चलिए यह रखिए आपका असावान चले आए आप तो मुस्तिल होगे ना बाकी यह जो बड़ा बैगे यह मैं रखने वाला चलो यह एक नए चीज देखने को मिलिए यहां पर कैमरा लाओ नहीं है फोन अलाओ है और आप फोन से वीडियो शूट कर सकते हो फोन से बागी कैमरा यूजन है तो इसको अगर हाद से पकल दूआ तो अच्छा ऐसा कल लूँगा चलिए यह अगर आप कभी भी आये तो प क्या मिलती है और रही और की पर जासे हूं और क्या होती है और यह कीला आप देख सकते हो रानी लक्षिम भाई का एकीला है और चाहती का बड़ा फेमस और प्रसिद्ध है अब जहाँ पर कैमरा ले जाना अलाव है नहीं यह तो अंदर ही पता चलेगा और अलाव नहीं होगा तो हम यूज नहीं करेंगे अगर होगा तो हम कर लेंगे यह विल्कुल यह है यह यह सार्क और 25 रुपेश आपको देना पड़ता है और प्योज द्वार आपको 20 रुपेश यहने कि ऑनलाइन द्वार आपको 20 रुपेश और सारी चीज़े हैं मतलब यह आपको विदेशी के लिए आपको केश 300 और ऑनलाइन आपको 15 वार्ष तक बच्चों को प्राइफ प्राइब के लिए अलग से टिकेट काटा है जो 25 रुपेश का होता है आपको अगर आप केमरा और स्टेंड लेकर आ रहे हैं तो आपको 25 रुपेश यहां पैकरने पड़ेगा उसके लिए ऐसा टिकेट स्पेसल बनता है और वन परसन के लिए एक अलग टिकेट बना है उस का जो प्राइस है वो भी 25 रुपेश कुल चार्जेस है कैमरा के लिए और यहां एक विप्ति के लिए यह जो गार्ड लग रहता है यहां पर आपको यह शो करना पड़ता है यह लिए यह श्याद विएपे एंट्री होगी यह पूरा हो चुका है और यहां से अब हमारा च कि अब दोस्तों हम बना रहे थे दो तीन बार हमें रोग दिया गया कि आप परमिशन दिखाईए तो हमने उने परमिशन दिखाया तो मैं आपको गेट दिखा देता हूं सबसे पहला गेट देखिए यह गेट है यह यहां पर और यह काफी मजबूत गेट है और काफी अब हम इसके अंदर एंट्री करते हैं यह गेट द्वार है और यह जो फाटक है आप पहले फाटक देखिए यह उस समय की ही फाटक है और इतने मजबूत गज़ाब और यह विल्कुल एरो जैसा कुछ वना हुआ है वालब ब्लकुल नुकिली चीज़ है यह नहीं कि सुरक तो नहीं कर रहा है उससे में कुछ भी और बहार तोफे रखी है और जैसे कुछ उन्हें आज सुरक्षे फील होती होगी यह कुछ लगता होगा तो शयाद वो तो कभी इस्तिमाल करते होंगी तो आप यह उपर देखिए इतना बहुत बड़ा है मतलब काफी जादा और इत यह देखिए यह पूरे अंदर का नजारा है एक चोटी चो यह जो चठाने है ना यह एक चूली इतनी मजूद पहले जो तमाम किले बने हुए इन चठानों से ही बने हुए हैं और इस को यह 1896 में इसका निर्मान किया गया था यह जो बना है यह पता नहीं क्या है लेकिन संगीत के इंस्टुमेंट होते हैं मतलब वो जो संगीत बजने के शाथ वही होंगे यह कुछ हो रहे है लेकिन यह ऐसा कुछ अंदर ही मौजूद है इसके बाद एक पंच महल है यह बहार से कुछ ऐसा नजर आता है यहां पर बहुत सारी अंदर ही अंदर जो फेला हुआ ह और वहीं आ यह से बहुत सारी छीजर देखने की जैसे यह हैं कुधान इस्टल अमऊद बांण पंच महल तो मैं आपको दिखा देता हूं सबसम efforts मं यह बीना में आप और इसको पंच मेहल जो नाम दिया गया उसके पीछे का भी रेजन बहुत बड़ा होगा शाइब यह है पंच मेहल देखिए आपको दिखा देता हूं यह यह यहां से जाने का कुछ भी नहीं है यह यहां से है एंट्रिगेट सोरी बहुत बड़ा करते यह यहां पर अंदर बिल्कुल अंध्यर आहे पंच मेहल मतलब इसमें पो सकता है कि बहुत सारे कमरे यह से बने हुए है अ सब्सक्राइब करएं इस तरह से पंच मेहल कहा गया है यह एक गेट दो गेट और फिस पांच जो पांच गेट है यह क्यों बनाए हूगे इस तरा से या रहने के लिए बनाया था या क्या करने के लिए बनाया था पता नहीं लेकिन यह इस तरा से है है और नकासी विलकुल VIP जैशे बहुत बहुत डाजा़ा भी के अंदर नघर्ध अज़रापंच महिल का ऐसा है बहुत लंबा है अगर आओ तो भूंगे तो आपको पता चल जाएगा यह कुछ गेट को गे रहे हैं तो शाहत पता नहीं क्या है तो तल घर है हम कहा सकते हैं इसको अंदर आओ और यह ऐसा है विल्कुल नर्जा रहा है यह तो कोप बहुन लग रहा है मुझे है कोप बहुन का मतलब यह है कि उससे में रहते हैं जब कोई नराज होता था तो इसको कोप बहुन बैठ दिया जाता था यह चली जाते थी प्राणिया कुछ ऐसे ऐसे नज़्जा रहे हैं अब बहुत बड़ा बनावा है पंच महल और सभी में अंदर में अंदर जाकर अब देखो के तो यही सब चीजें और कुछ गोफाएं भी यह शायद यह अंदर कहीं हो जाती हैं तो बिल्कुल अंधेरा आपको कुछ में दिखाई देगा तो यह पुरा है अंदर तो बिल् यह बिल्कुल सब जगह जालिदार गेट अभी लगाए है यह पहले के नहीं थे और यहां से फिर उपर जाने का रस्त है यहां से फिर आप उपर जा सकते हो जो पंच मेल से बहार आ गये हैं अब यह कीले की जो दिवारे हैं जो फेमस है पूरे भारत में वह आपको में दि बहुत मोटे मोटे अब तो फोड़ा से कुछ निर्मान चल रहा है शाद गिर गई होगी लेकिन ऐसे ऐसा यह बने हुए थे ऐसा किले यह किला बना हुआ हुआ है क्या ओचित्य रहा होगा इतना यह पंच महल आप देख सकते हो यह ऐसा पंच महल बना हुआ है यानि कि हर इसमें महल में पांच खिड़किया विंडो है इसलिए शाद इसको पंच महल देखिए तीन विंडो प्लस टू विंडो इसमें भी तीन विंडो फ्लस उधर पांच विंडों कि अब कि है कि है कि हमने पंच महल कंप्लिट कर लिया है अब हम आपको कुछ जो किले की दिवारे हैं अंदर की तो फाइनली दोस्तों हमने पंच महल तो घूम लिया है अंदर भूल भलाईया वाली इस्तिती है और अंधर ही अंधर आये और मैंने आपको पुरा दिखा दिया पंच महल घूम कर ज्यादा उसमें कुछ निये बस महल बने हुए छोटे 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 जो पंच पंच गेटे उसी वज़ा से शाहिद उसको पंच महल नाम दिया गया हुआ कि अ कि अ कि अ कि अ